हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है Mr TechEr channel पर। दोस्तों, अगर आपके फ़ोन से आपके फ़ोटो डिलीट हुए हों, चाहे एक साल पहले फ़ोटो डिलीट हुए हों या फिर दो साल पहले फ़ोटो डिलीट हुए हों, लेकिन आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने पुराने से पुराने फ़ोटो एक सेकेंड में, एक क्लिक में वापस ला सकते हैं, रिकवर कर सकते हैं अपने इस एप्लीकेशन के जरिए से। दोस्तों, आप भी अगर चाहते हैं आप अपने धोखे से फोटो अगर कोई डिलीट हो गया हो या फिर आपने कोई फोटो जानबूझकर डिलीट कर दिया हो और अब वो फोटो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इस किसी ज़रूरी काम के लिए चाहिए, तो आप वो फोटो नहीं वापस ला सकते हैं। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपको बस एक क्लिक करना है और आपका पुराने से पुराना फोटो एक क्लिक के अंदर वापस आ जाएगा, रिकवर हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं अपने पुराने फोटोज को डिलीट, फोटो को रिकवर कर, रिकवर करना, बैक करना, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मेरा नाम मोहसिन और आप देख रहे हैं Mr TechEr. दोस्तों, अगर आप चाहते हैं ये एप्लीकेशन आपके मोबाइल में सही तरीके से वर्क करे तो हमारी इस वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही साथ Mr TechEr channel को SUBSCRIBE करें, बराबर में बेल आइकन आएगा उसे ऑल पर क्लिक कर लें ताकि आने वाली डेली यूजफुल अपडेट आप तक पहुंचते रहें। नीचे कोई भी आपको बेहतरीन सा जो है कमेंट कर देना है, अमेजिंग ट्रिक, ठीक है, जो भी आपको मन में आए वो कमेंट यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। उसके बाद हम बढ़ लेते हैं अपनी एप्लीकेशन की ओर। दोस्तों, एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एप्लीकेशन को आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अब आपको परमिशन जो है वो ग्रांटेड कर देनी है, अलाउ कर देना, ठीक है। जैसे ही आप परमिशन अलाउ करेंगे उसके बाद आपके सामने इस तरीके की लोडिंग चलेगी, तो आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है, लोडिंग चलने देना है, ठीक है दोस्तों। अब उसके बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा, आपको बैक कर देना है इसे। अब आपके मोबाइल में वो सारे फोटो ओपन हो जाएंगे जो आपने बहुत साल पहले या बहुत दिनों पहले डिलीट कर दिए थे, जिनकी आपको सख्त जरूरत है, ठीक है। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपके यहाँ से बहुत सारे आपको जो है फोटो दिख जाएंगे जो भी आपने पहले डिलीट कर रखे थे। आप वो वाले सारे फोटो यहाँ से रिकवर कर सकते हैं। जो भी आप देख पा रहे हैं बहुत सारे फोटो आ चुके हैं जो मैंने पहले ही डिलीट कर चुका हूं। अब मुझे इन फोटोज की जरूरत पड़ रही है, तो मुझे इस पर जैसे ही मुझे ये वाला फोटो रिकवर करना है, रिस्टोर करना है, तो मुझे करना क्या है, इस वाले फोटो पर क्लिक करना है।
ठीक है, अब उसके बाद मुझे यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा रिस्टोर का, तो रिस्टोर के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब उसके बाद आप देख पा रहे हैं मेरा फोटो जो है पूरी तरीके से मेरे मोबाइल में photo recovery कर चुका है, वापस आ चुका है, बैकअप हो चुका है। आप देख पा रहे हैं इसका पाथ ये रहा, इस वाले फोल्डर पर आपका ये फोटो वापस आया हुआ है। यहाँ से आप डायरेक्टली चेक भी कर सकते हैं और यहाँ से उसके बाद आपको यस कर देना है। यस करने के बाद फिर से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको और जो भी फोटो यहाँ से रिकवर करना है वो सारे फोटो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई भी फोटो ले लीजिए। उसके बाद इसी तरीके से आपको इन फोटोज को रिस्टोर कर लेना है, बैकअप बना लेना है। इस तरीके से आपके पुराने से पुराने डिलीट फोटो वापस आ जाएंगे और आपका भी काम चल जाएगा, आप बिल्कुल खुश हो जाएंगे। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये एप्लीकेशन और ये वीडियो दोनों चीज पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी आपकी तरह अपने फोटो को रिस्टोर कर सकें। और साथ ही साथ Mr TechEr channel को SUBSCRIBE करें। Thank you friends, thanks for watching.